सारा किसान भाई ने राम राम, मैं थारा भाई विजय जमीदार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल HR FARMING_VLOGS पे। तो आज मैं आपको बताऊंगा गोभी की पनीरी कैसे डाली जाती है और पूरी प्रोसेस क्या है गोभी की पनीरी डालने की, बेड कैसे तैयार किए जाते हैं, बेड की लंबाई क्या है, बेड की चौड़ाई क्या है, सभी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा एक बेड की चौड़ाई। एक बेड की चौड़ाई आप तीन फुट ले सकते हैं किसान भाइयों, और लंबाई है वो आप दस फीट ले सकते हैं किसान भाइयों। ये देखिए, एक क्यारी में मैंने चार बेड बनाए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। और जो है मैंने बीच में इनके खाई खाई छोड़ी हुई है चलने के लिए। आप यहाँ पर बैठकर घास पाट सकते हैं और आराम से चलकर दवाई भी डाल सकते हैं, जिससे आपकी पौध भी ख़राब नहीं होगी। ये आप देखिए, और उसके चारों मेरे डोलियाँ हैं। एक क्यारी में हमने चार बेड बना रखे हैं। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ बीज कैसे डालना है। तो बीज चेरियों में डालिए दोस्तों, आप सरिये से चेरियाँ निकालिए। ये देखिए, मैंने सरिये से चेरियाँ निकाली थी और एक चार एक लाइन में बीज पड़ा हुआ है। जो चेरियों में बीज डालने का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, एक तो बीज जो है पूरा बीज जामता है किसान भाइयों, नब्बे से पचानवे परसेंट बीज आपका जामता है। दूसरी जो है चेरियों में बीज डालेंगे तो आपकी पौध आडी नहीं गिरेगी, उनकी डंडी दबी रहेगी, वो मोटी होगी। डम, जो डंडी है पौध की वो मोटी होगी और पौध की क्वालिटी भी बहुत बढ़िया होगी, जमाव भी बहुत बढ़िया होगा किसान भाइयों। अगर आप छिड़क कर बीज डालते हैं तो क्या होगा कि आधा बीज आपका जामता है गर्मी के मौसम में, आधा नहीं जामता है। अगर आप चेरियों में डालेंगे तो चेरियों में आपका नब्बे से पचानवे परसेंट बीज जमाव करेगा किसान भाइयों, उगेगा। चेरियों में बीज डालने के बाद आप गोबर का जो खाद है उसे अच्छे से बारीक कर कर इन चेरियों के ऊपर डाल दे। चेरियों के ऊपर डालने इतना ही खाद डाले कि आपकी जो है बीज वो ढक जाए, उस पर ज़्यादा खाद भी ना डाले और कम भी ना डाले किसान भाइयों। मध्य आप खाद डालें उनके ऊपर। अगर आप ज़्यादा खाद डाल देंगे तो आपकी जो गोभी के बीज है वो नहीं उगेगा, और आप कम डालेंगे तो ऊपर दिखेगा तो भी नहीं उगेगा। बीज जो खाद डालने के बाद आप तीसरा काम क्या करें किसान भाइयों, उसके ऊपर बोरिया ढक दे। बोरिया ढकने के बाद पानी लगाए किसान भाइयों, और पानी या बोरी जो पानी है वो बोरी के ऊपर से होकर दिखना चाहिए किसान भाइयों, ताकि पता लग जाए कि हर जगह हर बेड पर पानी अच्छे से पहुंच चुका है। ये जो ये सारी प्रोसेस है ये मैंने आपको बता दी है कैसे आप गोभी की पनीरी पौध तैयार कर सकते हैं किसान भाइयों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी किसान भाइयों तक पहुंच सके। धन्यवाद।